यह देखिए यह homemade sanitizer बनके त्यार हो गया है तो आठकल जो कोरोना वाइरस चल ला है उसकी वज़ास हमें यह sanitizer जो है हमें बाहर भी लेके जाना पड़ रहा है तो इससे हम हाथों को हमें अच्छे से वाश करके रखना है तो हम घर पे रहते हैं तो हम साबून से अच्छे से है तेसे हम हर 15 से basement में हाथों पे लगा सकते हैं तो कोशिज करें के घर पे ही रहें अगर बहुत जोड़ा था तो आप बाहर निकलें और अपने यूमनिति सिस्टम को भी बढ़ाएं खाने पीने का खास ध्यान रखें बाहर का कोई भी चीज ना आप खाएं घर पर ही बना है तो प्लीज इसे अधिक से अधिक शेयर करें ताकि और लोग भी देख सकें और इसे घर पर ही बना सकें तो हेलो दोस्तों का वे की चैन में आपका स्वागत है आँ जब बनाएंगे हो मेट सैनिटाइजर तो देखिए उसके लिए हमने यह नीम की पत्तियां लिए और य दो हने शाथनिटे का साज़ी जच्छे से वाश करेंगेısı। अधूस को हमें बहुत अच्छे सिवाश करना है हां कि ओ हमेर घरपे रहना है तो साबून से क्लिच करते हैं पर बाहर जाते तो आम अश्न पड़्म के जोर। पढ़ती हम दिखिए अच्छे से हाथों कमने अच्छे से वाश कर लिया है दो से धाई ग्लास के कर पाई डाल देंगे हम गैस को हमने ओन कर दी है ताकि कि इसमें यह तुलशी की पत्ती डाल देंगे और जो हमने यह नीम की पत्ती है लें को डाल देंगे यह फिटकरी और यह कबूर और इनको हम जब तक बॉइल करेंगे जब तक कि आदा नहीं रह जा रहा है तब तक हम इसे उबालना है यह देखिए यह पानी आदा रह गया है और इसकी देखिए नीम और तुलशी की पत्ती से इसका कलर इदम चेंज हो गया है और पानी भी इसमें काफी मात्रा में कीताड़ को मारने की चमता होती है तो इसको हम गैस बंद करेंगे और इसको ठंडा करेंगे ómo ओ कंगे हम ठंडा कर लेंगे जे यह ठंडा हो चुका है यह लेंगे बहुत अच्य होम मेड पर आख लेंगे相信 अश्मन हे अब बनाकर के रख सकती है तो इसको अब पास कर लेंगे ठेमाइप पास यह जो लिक्विट लोरत अभेब्च लिए हम ही से लगा सकते हैं यह तो हम इस बाटल में भरके रख देंगे उसको हम हर 30 मिट लगाते रहें बच्चे हो या बढ़े आप किसी सभी को दे सकते हैं से लगाने के लिए तो घर पर हम रहा है तो हम लि पहलेंगे अच्छे से इसको हम हाथों को सैनिटाइज करेंगे तो नीम में काफी मात्रा में अवसाधी गुर्ण पाये जाते हैं तो दात-खत-खुजली को यह खत्म करता है तो चर्म रोग होते हैं उन्हें हम यह इसका ज्यून की छाल होती है उसका लेप करती है नीम के प् लोग भी बना सकें